प्रधानमंत्री Narendra Modi, पूरे सम्मान के साथ मैं आपको कहना चाहता हूँ कि यह देश आपसे शुरू होकर आप पर खत्म नहीं हो जाता। इंडिया इक्वल टू मोदी नहीं है। मैं जानता हूँ एक जमाने में इंदिरा गांधी के चाटुकार ने कहा था, India equal to Indira, Indira equal to India. और अब आपका भी पूरा प्रचार तंत्र हमें यही बतलाता रहता है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक और चुनावी सभा में कहा कि कांग्रेस मुझे गाली दे रही है, मेरे ओबीसी पिछड़े वर्ग के होने की वजह से मुझे गाली दी जा रही है। प्रधानमंत्री ने क्या कहा कुछ देर बाद मैं आपको सुनाऊँगा, मगर प्रधानमंत्री मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। हर चुनाव में आप यही राग अलापते हैं, आप यही बातें करते हैं, क्या आपको अंदाजा है कि आपके आसपास क्या हो रहा है? आप तो Banaras से सांसद भी हैं ना, क्या आप जानते हैं IIT BHU की एक छात्रा को निर्वस्त्र किया गया, तीन गुंडों ने उसे जबरदस्ती चूमा और इस वक्त वहाँ के छात्र इस तरह से प्रदर्शन कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि एक सांसद है जिनका नाम है Mahua Moitra, भ्रष्टाचार को लेकर उनकी जाँच हो रही थी, मगर एथिक्स समिति के सामने जब वो जाती हैं तो उनसे पर्सनल सवाल किए जाते हैं और उन्हें पुष्यमित्र उपाध्याय की उन पंक्तियों को याद करना पड़ता है कि द्रौपदी अब कोई नहीं आएगा, गोविंद नहीं आएँगे, शस्त्र उठाना पड़ेगा।
ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे।
मगर सबसे पहले दोस्तों मैं आपको सुनवाना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दरअसल एक बार फिर उस पुराने राग को अलापा है कि मुझे गाली दी जा रही है। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
में भी कांग्रेस ने फिर से मुझे गालियाँ देने का काम शुरू कर दिया है। मैंने देखा किसी ने उन गालियों की लिस्ट बनाई है और वो गालियों की लिस्ट मुझे दी है। अब तक मुझे ये कांग्रेस के लोगों ने 91 टाइम 91 टाइम अलग अलग गालियाँ दी है।
मैं फिर कहना चाहता हूँ प्रधानमंत्री, आप ही के संसदीय क्षेत्र Banaras में IIT BHU की एक छात्रा के साथ बदतमीजी की गई है, उसे मोलेस्ट किया गया है, उसके कपड़े उतारे गए हैं। प्रधानमंत्री, वर्ल्ड कप चल रहा है, भारत जब भी मैच जीतता है आप तुरंत उसकी बधाई देते हैं।
मगर क्या आपको एक ट्वीट नहीं करना चाहिए? क्योंकि Banaras में यह हो रहा है। आप में से जो लोग नहीं जानते हैं दोस्तों, मैं आपको बताता हूं हुआ क्या। IIT BHU में एक छात्रा अपने पुरुष मित्र के साथ रात को पैदल जा रही थी। तभी एक बाइक आती है जिसमें तीन लोग सवार होते हैं। वो तीन लोग उस पुरुष मित्र को अलग करते हैं और उसके बाद उस छात्रा के साथ बदसलूकी की जाती है। उसे जबरदस्ती चूमा जाता है और उसके बाद उसके कपड़े उतार दिए जाते हैं और उस, उस पूरे नजारे का वीडियो उतारा जाता है। वो लड़की किसी तरह से अपनी इज्जत बचाकर भागती है और अपने एक प्रोफेसर के कमरे में शरण लेती है। प्रधानमंत्री, अब ये देखिए, छात्र इस चीज को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। मैं चाहूंगा कि मेरे दर्शक भी देखें कि वो छात्र किस तरह से प्रदर्शन कर रहे हैं। देखिए।
आधे घंटे में सभी को मेल जा रहा है, सभी को मेल दिया जा रहा है। आधे घंटे के अंदर सारी बातों में मेल जा रहा है। अभी आप सभी को आधे घंटे में मेल जा रहा है, सारी बातों का मेल जा रहा है।
प्रधानमंत्री, क्या आपने उस छात्रा से बात की? क्या आपने मुख्यमंत्री आदित्यनाथ से इस बारे में जानकारी ली? क्या आपने स्थानीय प्रशासन से इस बारे में बात की? या फिर क्या आपका प्रचार तंत्र यह कहेगा नहीं ये तो बहुत छोटी सी घटना है, हर छोटी मोटी घटना पर प्रधानमंत्री अपनी बात थोड़ा ना कह सकते हैं। तो मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा प्रधानमंत्री, जब एक क्रिकेटर की उंगली पर चोट लग जाती है आप उस पर ट्वीट करते हैं। हुँ? जब भारत एक मैच जीत जाता है तब आप उस पर ट्वीट करते हैं। और माफ कीजिएगा, एक औरत की इज्जत भारत के किसी भी मैच जीतने से कहीं ज्यादा बड़ी है। चाहे भारत वर्ल्ड कप फाइनल भी जीत जाए, एक औरत की इज्जत उससे कहीं बड़ी है प्रधानमंत्री। और मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, ये जो छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, अब आपका प्रचार तंत्र क्या करेगा प्रधानमंत्री? क्या इनको भी अर्बन नक्सल बताया जाएगा, देशद्रोही बताया जाएगा? क्या इन्हें भी बदनाम किया जाएगा? बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से जेएनयू को बदनाम किया गया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को बदनाम किया गया, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से रोहित वेमुला को बदनाम किया गया था, उसे टारगेट किया गया था और नतीजा हम सब जानते हैं। बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से जामिया मिलिया इस्लामिया में आपकी पुलिस घुसी थी और वहां के छात्रों के साथ दमन किया था। आज IIT BHU के छात्र इस तरह से प्रदर्शन कर रहे हैं, मगर मजाल है साहब कोई भी भाजपा का नेता उनसे कुछ बात करे, उनके स्वर में स्वर मिलाए, उनका ढांढस बधाए, सवाल ही नहीं पैदा होता। और मुझे किसी भाजपा के नेता से मतलब भी नहीं है। मैं ये पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री कि आखिर क्या वजह है कि आप इस मुद्दे पर खामोश बने हुए हैं? क्या वजह है, मैं समझना चाहता हूं। क्या वजह है कि आपको लगता है कि पूरी दुनिया आपको गाली दे रही है?
जबकि प्रधानमंत्री, आपको यह पता होना चाहिए कि अगर वो आपको गाली भी दे रहे हैं, जो मुझे नहीं लगता गाली दे रहे हैं, वो सिर्फ आपकी आलोचना करते हैं, मगर आपका जो पूरा तंत्र है अपने विरोधियों को, आपसे सवाल करने वालों को जेल में डाल देता है, परेशान करता है, टारगेट करता है आपके एजेंसीज के सहारे। करता है कि नहीं करता है बताइए? तो ये सब हो रहा है और आप ये कह रहे हैं कि मुझे गालियां दी जा रही हैं। मैं समझना चाहता हूं प्रधानमंत्री, ऐसा क्यों? तो दोस्तों, एक तरफ IIT BHU के छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं और प्रधानमंत्री Narendra Modi उस पर पूरी तरह से खामोश हैं, और दूसरी तरफ दिल्ली में जो हुआ वो भी शर्मनाक है। Mahua Moitra, टीएमसी की सांसद, वो एथिक्स समिति के सामने पेश हुई, मगर उनसे किस तरह के सवाल किए गए मैं आपको बतलाना चाहता हूं, जो इंडियन एक्सप्रेस में छपे हैं। उनसे यह पूछा गया कि आप रात को किसके साथ बात करती हैं, आप जिससे बात करती हैं क्या उनकी पत्नी को पता है? आपका एक खास दोस्त आपको इतना प्यारा क्यों है? पिछले पांच सालों में आप किन किन होटल्स में रुकी हैं और किसके साथ रुकी हैं? मामला तो भ्रष्टाचार का था ना, तो फिर Mahua Moitra से यह सवाल क्यों किए गए? और उसके बाद उनके साथ जो विपक्ष के सदस्य थे उस एथिक्स समिति में उन्होंने वॉकआउट किया। तस्वीरें देखिए दोस्तों, तस्वीरें देखिए और देखिए उनका उग्र तेवर। आप दानिश अली को भी देखेंगे और Mahua Moitra को भी देखते हैं।
We are, we have, we, we have walked out from the meeting because we are asking an ethical question.
Sir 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 आप सर आप लोगों ने वॉकआउट क्यों किया है सर?
वो द्रौपदी का चीरहरण कर रहे हैं वहां। वॉकआउट इसलिए क्या कि रात में किससे बात करते हो, क्या बात करते हो, ये चेयरमैन पूछेगा क्या है? ये क्या, क्या मतलब है?
मैं समझना चाहता हूं इस देश में ना IIT BHU की छात्रा की अस्मिता है और ना एक सांसद की अस्मिता। और बात यहां खत्म नहीं हुई है। मैं आपको बताता हूं पुष्यमित्र उपाध्याय की अमर पंक्तियों को Mahua Moitra याद कर रही हैं। उन्होंने क्या कहा, पढ़ के सुनाना चाहता हूं। कब तक आस लगाओगी तुम बिके हुए अखबारों से, कैसी रक्षा मांग रही हो दुशासन दरबारों से, स्वयं जो लज्जाहीन पड़े हैं वे क्या लाज बचाएंगे, सुनो द्रौपदी शस्त्र उठा लो, अब गोविंद ना आएंगे। दोस्तों, गोविंद के आने की तो बहुत दूर की बात है। क्या आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किस व्यक्ति ने इस मामले में अपना पक्ष रखा? आपकी स्क्रीन पर nishikant_dubey क्या कह रहे हैं? वे इस बात को पचा नहीं पा रहे थे कि अनुसूचित जाति का एक व्यक्ति आचार समिति का अध्यक्ष कैसे बन गया।
ये वही व्यक्ति है दोस्तों जो संसद में खड़े होकर झूठ बोलता है महिला पत्रकारों के बारे में। मेरे बारे में इसने झूठ बोला। इसमें इस कदर कायरता भरी हुई है, इस कदर कमजोर आदमी है कि वही बातें वो बाहर नहीं बोल सकता, क्योंकि वो जानता है कि उसमें रत्ती भर भी सच्चाई नहीं है। आज एक बार फिर वही अनुसूचित जाति वाला यहां पर ये लोग कार्ड खेल रहे हैं। प्रधानमंत्री ने भी शुरू में कहा कि मैं ओबीसी हूं इसलिए मुझे टारगेट किया जा रहा है, यहां पर भी वही। इत्तेफाकन ये वही निशिकांत दुबे है जो महिलाओं के बारे में अपशब्द बोलता है। इत्तेफाकन ये वही निशिकांत दुबे है जिसने Mahua Moitra को नगर वधू कहा था, यानी कि एक वैश्या तक बता दिया था। आज ये व्यक्ति भाजपा की तरफ से अपना पक्ष रख रहा है। हर डिबेट में देखिएगा निशिकांत दुबे ही भाजपा की पारी की शुरुआत करता है। It's such a big fall for BJP. शानदार स्पीकर्स रहे हैं इस पार्टी में, सुषमा स्वराज से लेके अरुण जेटली, स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी, आडवाणी जी, तमाम स्पीकर्स रहे, बेहतरीन स्पीकर्स रहे। मगर इतना पतन हुआ है इस पॉलिटिकल पार्टी का कि आज इन्हें अपनी हर डिबेट की शुरुआत इस आदमी से करनी होती है। वो आदमी जो महिला सांसदों और विधायकों को नगर वधू कहता है। इसने गाली दी थी Mahua Moitra को, दीपिका पांडे जो कि कांग्रेस की विधायक हैं। यह आदमी बार बार यह करता है, लगातार यह करता है, दूसरों पर ताना कसता है कि भैया तुम्हारे पास एप्पल फोन है एक लाख रुपए का, मगर इनका खुद का जो बेटा है वो एडिनबरा यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहा था और अब लंदन में नौकरी कर रहा है। अरे भाई, क्या भारत में अच्छी यूनिवर्सिटीज नहीं है? हम्म, भारत में नौकरी नहीं करनी? भाई आपने तो बहुत रोजगार दिए हैं लोगों को, तो आइए भारत में नौकरी कीजिए। क्यों अपने बेटे से बाहर आप नौकरी करवा रहे हैं? क्यों उन्हें बाहर पढ़वा रहे हैं? यहां बैठ के महिलाओं का अपमान करते हैं आप, दोहरे मापदंड आपके अंदर कूट कूट कर भरे हुए हैं। मगर मैं फिर कहना चाहूंगा, जो बड़ा मुद्दा है इस कार्यक्रम का है, प्रधानमंत्री आप जब कहते हैं कि आपको गाली दी जा रही है तो माफ कीजिएगा, आपको मुद्दे पर रहना पड़ेगा। और मुद्दा यह है कि IIT BHU की एक छात्रा का अपमान किया गया है, उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ हुआ है। मुद्दा यह है कि Mahua Moitra एथिक्स समिति के सामने जाती हैं और उनसे निजी सवाल किए जाते हैं। और मैं कुछ और कहना चाहता हूं, अगर आपको लगता है Mahua Moitra, by the way Mahua Moitra ने जो जो बातें कही है ना कि उनसे जो निजी सवाल किए गए हैं उसे खारिज नहीं किया, ना निशिकांत दुबे ने, ना भाजपा किसी नेता ने, ना एथिक्स समिति के अध्यक्ष ने, किसी ने खारिज नहीं किया है दोस्तों। इसका मतलब ये सवाल पूछेगा। और सबसे बड़ी बात, न्यूज डिबेट्स में Mahua Moitra जा रही हैं, क्या निशिकांत दुबे में हिम्मत है Mahua Moitra का सामना करने की किसी डिबेट के अंदर? क्यों, हिम्मत है कि नहीं? भेजिए भाजपा के किसी नेता को। अगर आप में हिम्मत है उनके सवालों का जवाब देने की तो सवालों का जवाब दीजिए, क्योंकि आपका कोई भी भाजपा का प्रवक्ता मेरे कार्यक्रम में तो आने से रहा। हम्म आप में से कई लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि भाई मैं डिबेट क्यों नहीं करता। मैं डिबेट इसलिए नहीं करता हूं क्योंकि आ, मुझे बॉयकॉट किया हुआ है भाजपा ने, वो नहीं आ सकते, मेरे सवालों का जवाब नहीं दे सकते, कमजोरी है एक किस्म की। बहरहाल इस कमजोरी से निजात पाइए, मुद्दे पर आइए, मुद्दे से मत भटकिए। इस देश को असली मुद्दों पर बने रहने की जरूरत है, अनर्गल वाहियात बातों से बचिए। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।